आपके पास। सर आज देखेंगे हम, मेजर टॉपिक है हमारा एडजस्टमेंट। पोस्ट डेटेड चेक वगैरह देख लिया था, आज करेंगे हम एडजस्टमेंट। सर इसको इतना संभाल के करना है आपने और इस तरीके से करना है कि एग्जाम के टाइम पे आपका पूरा रिवीजन हो जाए। तो हम जो अब क्वेश्चन करेंगे, अभी क्वेश्चन नहीं, फिलहाल हम एडजस्टमेंट करेंगे। 20 से 22 एडजस्टमेंट हमें एक पेज पे एक जगह ही रखना है, मतलब कि सीक्वेंस में, क्योंकि final account के अंदर अगर आपसे पूछूँ सैलरी कहाँ जाएगा तो हर बच्चा जानता है कि भैया पी एंड एल में जाएगा, और वेजेस कहाँ जाएगा तो हर बच्चा जानता है कि ट्रेडिंग में जाएगा। आपको फिल करना आता है। आपको एग्जामिनर कहाँ परेशान करने वाला है सर? परेशान करने वाला है आपका एडजस्टमेंट के अंदर। अब एडजस्टमेंट में भी दो बातें आ जाएगी, या तो जीएसटी के साथ होगा या विदाउट जीएसटी, क्योंकि आपके सिलेबस में मेंशन है कि भैया हम इस बार बच्चों को टेस्ट करने वाले हैं कि जीएसटी की नॉलेज है या नहीं है। न्यू एजुके-, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी या न्यू एजुकेशन पॉलिसी कह लो जो आया हुआ है, उनका कहने, उनका यही पर्पस है कि बच्चों को हम वर्सेटाइल करेंगे, यानी उनका एजुकेशन इस तरीके से हम एक्सपेंड करने वाले कि उसको हर चीज की नॉलेज दी जाए। तो जो स्कूल का माहौल था सर वो बिल्कुल अलग था और कॉलेज का माहौल बिल्कुल अलग होने वाला है पढ़ने में। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट नंबर वन, एडजस्टमेंट नंबर वन, बिल्कुल मैं एडजस्टमेंट कराने का देखो पढ़ने का तरीका क्या रहेगा। अगर मैं क्वेश्चन नंबर वन करा दूं, वन तो वैसे वन और टू में तो कुछ नहीं था, थ्री फोर करा दूं, वहां चार एडजस्टमेंट, तो जितने एडजस्टमेंट मैं करा दूंगा उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन देखेगा तो पहले हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे, फिर आगे एडजस्टमेंट पे कैरी फॉरवर्ड करेंगे। ऐसा नहीं करने वाला कि मैं पहले बीस एडजस्टमेंट करा दूं, नहीं। अगर मान लो चार एडजस्टमेंट कराया और मुझे लगा कि चार एडजस्टमेंट इस क्वेश्चन को करने के लिए कैपेबल हो जाएंगे, तो फिर हम पहले वो क्वेश्चन करेंगे, फिर हम जाएंगे किस पे, पांचवें एडजस्टमेंट पे। चलिए सर, एडजस्टमेंट नंबर वन हमारा होगा किस चीज पे होगा सर, स्टॉक के ऊपर, और basically closing stock, closing stock. अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूं सबसे पहले एक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, what is adjustment. Sir what is adjustment, ठीक है, पहले समझ लेते हैं फिर अप्लाई करेंगे। ये हमने बनाया ट्रायल बैलेंस। अब आप सबको पता होना चाहिए सर जो ट्रायल बैलेंस बन रहा है वो कहां से बन रहा होगा। ये हमने बनाया ट्रायल बैलेंस, ठीक है ना। ट्रायल बैलेंस से पहले मैंने क्या किया सर, सबसे पहले मैंने किया जर्नल, जर्नल के बाद किया मैंने लेजर। जैसे ही जर्नल और लेजर किया तो लेजर की हमने जो टोटलिंग था उस टोटलिंग को हम यहां पे धीरे धीरे लिखते गए, जिसका नाम दे दिया गया ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस का दोनों साइड टोटल हो जाता है, डन। लेकिन कुछ आइटम हम भूल जाते हैं सर, लिखते लिखते हमें याद नहीं रहा, अरे मैंने क्लोजिंग स्टॉक नहीं लिखा, या फिर मैंने किसी का सैलरी नहीं दिया, किसी का मैंने वेजेस रिकॉर्ड करना भूल गया। तो जब कोई चीज भूल जाते हैं तो हम लिख देते हैं ट्रायल बैलेंस के बाहर कि भैया आपका ये ट्रायल बैलेंस जो है ये 100% ठीक ट्रायल बैलेंस नहीं है, इसके अंदर कुछ गलतियां रह गई है, उन गलतियों को बाहर लिख देते हैं। जैसे सर डेप्रीशिएशन लगाना भूल गए, क्लोजिंग स्टॉक लिखना भूल गए, जैसे कि आउटस्टैंडिंग सैलरी लिखना भूल गए, जैसे कि प्रीपेड। तो जो गलतियां होगी उनको कहां लिख देंगे हम, बाहर। अगर आपको एक ट्रायल मिलता है और उसके ट्रायल बैलेंस के बाहर कोई चीज मिलता है तो ये सारी चीजें जितनी भी बाहर मिल रही है ना, इनको कॉल करते हैं सर एडजस्टमेंट। हमेशा आपको पता है अकाउंटिंग के दो एंट्री होते हैं, एक डेबिट होगा एक क्रेडिट होगा, ये पता है रूल। जो ट्रायल बैलेंस के अंदर आया होगा वो जर्नल के रास्ते से लेजर में आया होगा, लेजर के रास्ते से ट्रायल बैलेंस में गया होगा, इसका मतलब डबल एंट्री के साथ गया है। एडजस्टमेंट तो हम करना ही भूल गए हैं सर, कंप्लीट ओमिशन में चल रहा है, तो क्या इसका जर्नल हुआ होगा, नहीं हुआ होगा, क्या आगे का काम हुआ, नहीं हुआ। तो इसलिए हमारा एडजस्टमेंट की भी कितनी एंट्री करेंगे तो रेक्टिफाई हो जाए, दो। यानी हर एक एडजस्टमेंट के सर दो एंट्री होगी, एक क्या होगी डेबिट और एक होगी क्रेडिट होगी नॉर्मली। तो जो ट्रायल बैलेंस के बाहर गिवन होता है उसे क्या बोलेंगे हम, एडजस्टमेंट बोलेंगे, और जो ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन होगा उसे हम नॉर्मल एंट्री बोलेंगे। और ट्रायल बैलेंस के अंदर जो होगा उसकी पोस्टिंग करेंगे सिर्फ, और वो कहां जाएगा, एक जगह जाएगा। सपोज that मैंने यहां पे लिखा मशीनरी, तो बस एसेट्स में लिख देंगे और कहीं पे नहीं लेके जाएंगे। लेकिन अगर यहां लिखा machinery purchase but omitted to recorded, तो उसकी दो एंट्री होगी, एक तो मशीनरी में भी जाएगा और एक लाइबिलिटी में भी जाएगा। तो हम धीरे धीरे सारी चीजें सीख लेंगे। तो एडजस्टमेंट पता चल गया। तो इसी तरीके से हमारा क्या है पहला point, closing stock. Sir closing stock दो जगह देखने को मिल सकता है सर, एक हो सकता है आपको ट्रायल बैलेंस में देखने को मिले, और हो सकता है आपको कहां देखने को मिले, एडजस्टमेंट में।
हो सकता है ट्रायल बैलेंस में देखने को मिले या फिर हो सकता है आपको देखने को मिले कहां पे, एडजस्टमेंट में। सर एडजस्टमेंट का मतलब आपके दिमाग में क्लियर हो रहा है ना कि एडजस्टमेंट कहां पे, ट्रायल बैलेंस के बाहर है ना, या ट्रायल बैलेंस के अंदर? बाहर होगा सर। अगर आपका मिलता है यहां एडजस्ट ट्रायल बैलेंस में, तो सर ट्रायल बैलेंस वाले के कितनी एंट्री करते हैं, एक एंट्री। अगर ट्रायल बैलेंस में निकला आपका तो सिर्फ कहां ले जाएंगे, ओनली ये जाएगा सिर्फ और सिर्फ बीएस लिख रहा हूं बैलेंस शीट को। कहां चला जाएगा सर ये, बैलेंस शीट। और सर बैलेंस शीट में भी कहां लेके जाओगे सर, बस इसको एसेट में लिखना है। कहां लिखना है हमें, एसेट्स में लिखना है, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक का नेचर होता है हमारा एसेट्स। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में मिला तो सर एडजस्टमेंट में एक जगह से बात नहीं बनेगी, एडजस्टमेंट में मिला तो कितनी जगह लिखनी पड़ेगी आपको सर, दो जगह लिखनी पड़ेगी। सर दो जगह कहां कहां लिखनी पड़ेगी वो देख लेते हैं। सर दो जगह लिखना पड़ेगा आपको, एक तो लिखना पड़ेगा ट्रेडिंग अकाउंट में, ट्रेडिंग अकाउंट में सर ट्रेडिंग अकाउंट में आपको लिखना पड़ेगा, और ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर किस साइड लिखोगे आप, ट्रेडिंग में तो दो साइड है, तो ट्रेडिंग अकाउंट में आ जाओगे आप लिखने के लिए क्रेडिट साइड, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बाय साइड भी बोलते हैं, जिसको हम बाय साइड यानी दूसरी साइड जो होता है क्रेडिट साइड। और सर एक तो एंट्री यहां कर दिया आपने ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड में लिख दिया। सेकंड कहां लिखोगे सर, सेकंड जाओगे आप बैलेंस शीट के अंदर, और बैलेंस शीट के अंदर लिखोगे आप, मैं बीएस लिख रहा हूं बैलेंस शीट को शॉर्ट फॉर्म में, बैलेंस शीट में, या मैं पूरा ही लिख देता हूं क्योंकि ये मेरे को नोट्स आगे किताब में भी डालने हैं। बैलेंस शीट में ये आ जाएगा बैलेंस शीट में। सर बैलेंस शीट में कहां आएगा सर, सर बैलेंस शीट के अंदर ये आएगा हमारा एसेट साइड। बैलेंस शीट में कभी भी डेबिट और क्रेडिट नहीं होता है, बैलेंस शीट में या तो होता है एसेट साइड या फिर लायबिलिटी साइड। तो कहां आएगा सर ये, asset side. Sir balance sheet के एसेट साइड आपने लिख देना है। एग्जामिनर आपका एक और आपके साथ एग्जामिनर अगर आपका क्लोजिंग स्टॉक गिवन है ट्रायल में तो कहां ले जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट में, कहानी खत्म। अगर आपका कहां हुआ एडजस्टमेंट में तो दो जगह चला जाएगा, कहां चले जाएगा, ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड में और बैलेंस शीट के एसेट साइड में। पिछला क्वेश्चन देखिए आप, पिछले क्वेश्चन के अंदर क्लोजिंग स्टॉक था, ये था क्लोजिंग स्टॉक, इसलिए मैंने इसे कहां लिखा। अब बताइए ये एडजस्टमेंट का पार्ट है क्लोजिंग स्टॉक या विदाउट एडजस्टमेंट है ये, क्योंकि ये ट्रायल बैलेंस के कहां है, पिछली क्लास के अंदर हमने देखा था ये क्लोजिंग स्टॉक। सर सर इस क्लोजिंग स्टॉक को हमने कहां यूज किया था पता है आपको, इस क्लोजिंग स्टॉक को एक हमने यहां लिखा था और एक हमने कहां लिखा था एसेट्स में, दो जगह एंट्री हम करके चले थे। मैंने बोला था डेबिट होगा और क्रेडिट होगा, तो डेबिट होगा और क्रेडिट होगा, तो आप ध्यान से देखिए मैंने क्रेडिट तो लिख दिया और एसेट साइड में लिखा, तो एसेट साइड का मतलब ये क्या हो रहा है हमारा, एक तरीके से देखा जाए तो ये डेबिट ही हो रहा है। तो एक तो क्रेडिट में चला गया और एक डेबिट में चला गया, यानी हम अकाउंटिंग रूल को अच्छे से फॉलो कर रहे हैं। समस्या तब आती है, नोट, प्रॉब्लम तब क्रिएट हो जाता है हमारा जब आपको क्लोजिंग स्टॉक का दो वैल्यू गिवन है, व्हेन मार्केट वैल्यू, और मार्केट वैल्यू को हम कहते हैं realisable value, when market value या फिर realisable value and book value, या फिर हम बोल सकते हैं cost price, both are given. जब दोनों दे दिया जाए ऐसे सिचुएशन में क्या होगा सर, ऐसे सिचुएशन में इसका आंसर हो जाएगा, अगर दो वैल्यू गिवन होगा तो always taken, always taken whichever is lower as per accounting standard 2। Example देखिए सर, मान लो क्लोजिंग स्टॉक आपको एडजस्टमेंट में गिवन है, भले ही एडजस्टमेंट में गिवन हो चाहे आपका ट्रायल में गिवन हो, क्लोजिंग स्टॉक गिवन है आपका, मान लेते हैं क्लोजिंग स्टॉक आपको गिवन है 40,000 और इसके ब्रैकेट में लिख दिया गया सर मार्केट प्राइस, जिसको मैं एमवी बोल रहा हूं, ठीक है, मार्केट वैल्यू बोल दो या मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस 60,000। तो बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा, सर आपने ये तो बता दिया कि क्लोजिंग स्टॉक ट्रेडिंग में आएगा और कहां आएगा, बैलेंस शीट में, लेकिन क्लोजिंग स्टॉक की तो दो दो अमाउंट दिख रहा है, तो हमें कौन सा लेना है। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 कहता है भैया कंफ्यूज मत हो, दोनों में से जो कम होगा वही लेना है ऑलवेज। तो सर यहां पे दोनों में से कम कौन सा है, क्लोजिंग स्टॉक का 40 या 60? 40, तो आपने लेना है 40, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सर, 40,000। सर एक और एग्जाम्पल हो जाए, चलिए example number 2, closing stock सर क्लोजिंग स्टॉक आपको दे रखा है मैंने पचास हजार, मार्केट वैल्यू तेईस हजार। तो अब कौन सा लेंगे हम? वेरी सिंपल, तीस हजार, क्योंकि रूल के हिसाब से विच एवर इज लोअर का मतलब जो दोनों में से कम है। ऐसा कभी मत समझना कि जितने का खरीदा है वही लिया जाएगा या फिर जितना मार्केट में बिक सकता है उतने का होगा। दोनों चीजें पॉसिबल है, आपको इसके अकॉर्डिंग लेना होगा। कोई दिक्कत यहां तक, कोई परेशानी समझ में आया? एडजस्टमेंट नंबर वन हो जाता है हमारा डन। इसके बाद चलते हैं हम एडजस्टमेंट नंबर टू पे। नोटिंग के लिए या फिर मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगा, सब एक साथ नोट कर लेंगे हम, ठीक है। चलिए।